दोस्तों कैसे आप सब चलिए फटा फट चालू करते हैं यह है हिबिसकुस का पौधा इसे हम गमले पे भी बना सकते हैं और चमेन पे भी लगा सकते हैं गमले पे अगर लगाना है तो इसके मिट्टी में हर चीज एक चौथाई मात्रा में होनी चाहिए कॉम्पोस कोकोपेट और आपके मिट्टी और रेट और दुस्सरे चीज पानी की इसमें पानी वैल रेन चाहिए खाद इससे एक बार आप फरवरी में दे दीजिए बहुत जलदी होता है इसलिए नीम ओल का स्प्रे हर 15 दिन में करना ही चाहिए और प्रोपगेशन की बहुत आसानी से कटिंग से लगाया जा सकता है आप कटिंग को लीजिए कुछ दिन पानी में या फिर कोकोपीट पे डाल दीजिए अपने आप उसमें जड़े निकल आएंगी अब गंबले पे और मिट्टी पे क्योंकि ये दोनों पे बहुत अच्छा चलता है हां और तीसी ची सनलाइट सनलाइट इससे जरूर जाहिए क्योंकि अगर सनलाइट इसमें पौधे में अगर फूल आ रहे हैं और फूल तो आप जानते हैं सनलाइट से ही होगा सलेट नियोंगी तो फूल नहीं आएंगे और इसकी हाइट अगर हम जमीन पे लगा और भू cow तो बहुत उंचा जाएगा तो जमीये मेरा ये जमीन पर लगा है तो बहुत जरूरद में लगा है और कटि में से उसनले पॉल पर जोती है यह बहुत सारे चलर को आता है आज ऑशकल तो हाइब्रीड भी आ रहे हैं यह देस यह और बस इसकी अच्छा से आ आप म पाइडर माइट्स का इसमें ध्यान दीजेगा, इसमें बहुत ज़्यादा अटाइक होता है, क्लीडों का और वह जो वाइट मिलीबग सोते हैं बहुत ज़्यादा, इसलिए इसमें कंटिन्यू आपको नीम ओयल का स्प्रे देना ही देना है, और जब फ्लावरिंग का टाइम होता है, ठंड में तो यह सोता है, तो गर्मियों में ऐसे अच्छी लिक्विट खात की आविशक्ता होती है,